दोस्तों, आज हम पीले कद्दू यानी पके हुए कद्दू से एक बहुत बेमिसाल रेसिपी बनाने वाले हैं। तो ये क्योंकि पीला कद्दू है तो इसे आप रेगुलर भी बना सकते हो और या फिर बृहस्पतिवार का जो व्रत होता है ना, गुरुवार का व्रत जो रखते हैं, उसमें पीला भोजन खाया जाता है एक टाइम, तो आप उसमें ये खा सकते हो। और ये जो है स्पेशली जो रेसिपी है ना, वो मैं अपने व्रत के लिए ही बना रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि मेरा थर्सडे का व्रत था तो मैंने अपने खाने के लिए बनाया था। तो ये जो देखो इसमें बीज निकलते हैं ना इस तरीके के पीले कद्दू में, इनको आप रख लो और सुखा लो धूप में तीन चार दिन, फिर आप इनको स्टोर करके रख लो और इनको आप सीजन आने पे फरवरी मार्च के आसपास में बो दो। बहुत बढ़िया कद्दू के फल आपको मिलेंगे, क्योंकि मैं भी इसी तरीके से बोती हूँ और बहुत कद्दू मिलते हैं मुझे। अब यहाँ पर इस तरीके से हमने बीज वाला हिस्सा हटा दिया है। और एक चीज़ और, कद्दू जितना ज़्यादा पका हुआ होगा, जितना मोटाई वाला होगा, दल वाला, और जितना ये अच्छे से मैच्योर होगा, उतना ही ज़्यादा इसमें स्वाद होगा, उतना ही फाइबर होगा, उतना अच्छा इसका कलर होगा। तो देखो हमने इस तरीके से लंबे लंबे वेजेस काट लिए हैं, छील लिए हैं, छिलका उतार दिया है। अब इसके छोटे छोटे टुकड़े हमें काट लेने हैं। पानी डाल करके इसे अच्छे से हमें वॉश कर लेना है। दो पानी से हम अच्छी तरीके से धो लेंगे इसे। तो ये कद्दू था आधा किलो। और अब यहाँ पर हमने ले लिया एक पैन, आप कढ़ाई भी ले सकते हो। और बहुत ही सिंपल तरीके से बता रही हूँ मैं आपको, आपके ज़्यादा बर्तन भी नहीं गंदे होंगे, वन पॉट में ही ये बन जाएगी। तो घी डाला एक चम्मच और घी डाल करके हमने जो है यहाँ पे डाल दिया कद्दू। और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, एक मिनट के लिए इसे इसमें मिक्स कर लेंगे, जिससे कि घी में ये अच्छे से थोड़ा सा फ्राई हो जाए। इसमें कोई कलर वगैरह नहीं लाना है और ध्यान दें कि ये जले नहीं। और छोटे-छोटे जितना टुकड़े आप काटोगे आपको उतना ही अच्छा रहेगा। तो देखो थोड़ा सा कलर चेंज होने लगा है, तो हम क्या करेंगे, इसमें आधा कप पानी डाल देंगे, जिससे कि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं, पक जाएं। गैस की फ्लेम को लो मीडियम कर देंगे और 10 मिनट के लिए हम इसे भूल जाएंगे। और अब देखो पानी चाहे थोड़ा ज़्यादा ही हो जाए पर कम मत होने देना, जिससे आपका जो कद्दू है वो जले नहीं। अब जो कद्दू है वो टोटली पक चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। और ज़्यादा जो पका हुआ कद्दू होता है उसका जो फाइबर, जो रेशा होता है, वो जब मुंह में आता है, जब खाते हैं ना, अमेजिंग लगता है। तो अब इसे हम एक मैशर की सहायता से मैश करेंगे। तो अगर आप गुरुवार का व्रत रखते हो तो आप एक बार इसे बना के देखना, नहीं रखते हो तो भी बना के देखना, क्योंकि मेरे घर की ये मोस्ट फेवरेट रेसिपी है। गर्मियों में बहुत ज़्यादा मैं बनाती हूँ इसे, हर हफ्ते मेरे यहाँ बनती है ये, और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है कद्दू की ये रेसिपी। तो देखो कितना बढ़िया रेसा फाइबर है इसमें। तो अब मैं क्या कर रही हूँ कि आधा किलो कद्दू में मैं आधा लीटर ही दूध ले रही हूँ। आप दूध थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हो, यानी 750 एम एल या फिर 1 लीटर के लगभग भी यूज़ कर सकते हो। अब डिपेंड करता है कितने लोग खाने वाले हैं, आपको कितना गाढ़ा पतला खाना है। इसे थोड़ा सा पतला ही रखा जाता है, बहुत ज़्यादा चावल के जैसा जैसा खीर होती है ना, वैसे गाढ़ा नहीं रखा जाता है। तो अब हमने जब दूध डाल दिया है, मुझे थोड़े-थोड़े अभी इसमें चंक्स दिख रहे हैं कद्दू के, तो इसको मैं एक बार और अच्छे से मैश कर रही हूँ। तो आप चाहें तो इससे बाहर निकाल के किसी थाली प्लेट में रख के फिर आप मैश कर सकते हो।
अब मिक्सी में नहीं पीसा है इसलिए क्योंकि मिक्सी में पीस देंगे तो इसके रेसे ख़त्म हो जाएंगे, वो भी पिस जाएंगे, जो कि हमें नहीं चाहिए। अब इसे हम छोड़ देंगे बॉयल होने के लिए, लेकिन चेक करते रहेंगे क्योंकि दूध पड़ा है तो ये उबल कर बाहर भी गिर सकता है। तो यहाँ पर ये अच्छे से उबलना शुरू हो गया है। बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, हमें रबड़ी नहीं करना यहाँ पर दूध को, बस तीन चार मिनट इसे मीडियम फ्लेम में उबलने देंगे और इसके बाद हम इसमें शक्कर डाल देंगे। तो मैंने वहाँ यहाँ पर डाल दिया है वन फोर्थ कप शुगर, और आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हो। वैसे मीठा अगर पका रहे हो तो मीठा पसंद है तो मीठा ज़्यादा ही डालना, यानी कि अच्छे से डालना जिससे कि मीठा लगे खाने में। ऐसा नहीं फीका फीका लगेगा तो आपको टेस्ट नहीं आएगा। थोड़ा सा और पका लिया है। अच्छा एक और चीज़, अब जब ये ठंडी होगी ना पूरी तरीके से तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी और बहुत गाढ़ी लगेगी, गाढ़ी हो जाएगी। अब फाइनल एक चीज़ और कर लेते हैं। एक हमने तड़का पैन लिया है, इसमें डाल रही हूँ कि ये वाला जो प्रोसेस है ऑनेस्टली मैं आप लोगों को दिखाने के लिए कर रही हूँ। यहाँ पर मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है इस तरीके से इसमें मतलब ये तड़का लगा के खाना। और यहाँ पर है मेरे पास पास किशमिश, काजू और बादाम, जिसको मैंने इसे रफली चॉप कर लिया है और इन्हें अब मैं अच्छे से इस घी में तलने वाली हूँ। तो अगर आप मेरी बात मानें, अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट पसंद है, इसके बिना आप नहीं खाते हैं इस तरीके की कोई भी डेजर्ट आइटम या मीठा कुछ भी, तो आप डालें, अदरवाइज़ इसे बिना ड्राई फ्रूट के बनाएं। और साथ ही जो स्टार्टिंग में हमने घी डाला था ना, वो ज़्यादा डालिएगा, दो तीन चम्मच भर के डालना, वो बहुत बढ़िया लगता है इसमें। तो अब यहाँ पर हमने जो है ये तले हुए, घी में तले हुए ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और मिक्स कर देंगे। और एक चीज़, अगर आप ये गर्मियों में बना रहे हो ना, तो इस खीर को बनाने के बाद में फ्रिज में रख देना, जब ये एकदम चिल्ड हो जाए तब खाना, बहुत ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है इसका। और या फिर आप सर्दियों में बना रहे हो तो थोड़ी गर्म गर्म एंजॉय करो। देखो कितना नेचुरल कलर आया है इसमें पीला, और आपकी kaddu ki kheer तैयार है। पसंद आया हो वीडियो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें।